ब्रिटिश काल से चले आ रहे है आईपीसी यानि भारतिय दंड सहिंता की जगे नए कानून भारतिय नियाई सहिंता को जल्दी लागू किया जा सकता है हिंदी अकबार दैनिक भासकर की रिपोर्ट के मुताबिक केंदर सरकार गरतंत्र दिवस यानि 26 जनवरी से पहले भारतिय नियाई सहिंता को लागू करने की अधिसूचना चारी कर सकती है इस नए कानून के रागू होने के साथ ही देश की अलग अलग जेलों में बन 82,000 कैदियों की रिहाई की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी ये वो अंडर ट्राइल कैदी हैं जो कम गंबीर अपरादों में जेल में बन्ध है उमीद चताई जा रही है कि ये कैदी इसी साल होली से पहले जेलों से रिहा हो सकते हैं जिन कैदियों के पास जमानत देने के लिए पैसे नहीं होंगे उनके लिए केंदर और राज्यसरकार रकम का इंतजाम करेगी आकडों के मुताब एक देश की जेलों में 5,5 लाग से जादा कैदी हैं जिनमें आधे से अधिक कैदी गैर संगीन अपरादों के आरोप में बंद हैं और इनमें भी अंडर ट्राइल कैदियों की तादा 2 लाग के गरीब है बताये जा रहा है कि अंडर ट्राइल कैदियों की रहाई से पहले जेल अधिकारियों, पुलिस कर्मियों और वकीलों को जरूरी ट्रेनिंग भी दी जाएगी लोगसब़ चुनाफ के करीब आने के साथ ही सियासी माहौल भी गर्म होता जा रहा है चर्चा है कि बीजेपी को सप्ता से हटाने के लिए बने इंडिया गटबंदन में बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार को सहियोजग बनाये जा सकता है और इसे लेकर एक दिन पहले नितीश कुमार की कॉंगरेस अध्यक्ष मलिकार जुन खरगे और राहूल गांधी से फोन पर बात भी हुई सूत्रों के हवाले से खबर है कि कॉंगरेस नितीश कुमार को इंडिया गटबंदन का सहियोजग बनाने के लिए तैयार है और अब सिर्फ इसका अप्चारिक एलान बाकी है इस खबर पर बीजेपी ने भी नितीश पर सियासी तंस कसा बीजेपी ने ताउने कहा कि नितीश का गटबंदन में पिएम पदका उमीदवार बनने का सपना भी तूट गया सुशील मोधी ने कहा कि पिएम बनने के लिए नितीश एंडिये से अलग हुए थे नितीश कुमार इंडिया गटबंदन में सईयोजग बनेंगे इस बात की सिर्फ सियासी गलियारों में चर्चा है लेकिन इस मुद्दे पर बीजेपी नेताओं के बयानों पर सियासत गर्मा गई है और जेडियू ने भी अब मोर्चा खुल दिया और पलटवार करते हुए कहा कि सीम नितीश को लेकर बीजेपी बयान बाजी बंद करे जेडियू नेता अशोक चौधरी ने नितीश कुमार को राजनीती का टाइगर बताया जेडियू ने सुशिल कुमार मोदी को भी उनके बयान पर नसी हद दी नितीश पर दिये बयान पर आजडिय ने भी सुशिल मोदी को घिरने में तेर नहीं लगाई नितीश कुमार जी क्या बनेंगे क्या नहीं बनेंगे इसकी चिंता छोड़ दें सुशिल मोदी जी वो क्या बनेंगे उनको क्या बीजेपी बनाएगी इसकी चिंता करें मृत्यूंजे तिवारी ने कहा कि बीजेपी नेता अपने बारे में सोचे नीतीश के बारे में नहीं जिस पर भारतिया नौसेना कड़ी निगरानी रख रही है जहास के चालकदल ने संदिक धलचल का पता लगते ही हाईजेक होने की जानकारी बृतेन के मैरिटाइम ट्रेड ऑपरेशन्स को दी जानकारी मिलते ही भारतिय नौसेना ने कारवाई शुरू की और एक गश्ती विमान लौंच किया जिसने मालवाहक जहास के उपर उडान भरी साथ ही भारतिय नौसेना ने युद्धपोत आइनस चेनने को अगवा किये गए एमवी लीला नौर्फॉक की तरफ रवाना किया जो अब जहास तक पहुँच गया है जहास के चालक दल में 15 भारतिय भी शामिल है जो भारतिय नौसेना के संपर्क में है इसराइल हमास जंग के बाद से दुनिया के एहम व्यापारिक समुद्री मारगों पर खत्रा मंड़ा रहा है खास कर लाल सागर और अरब सागर में मालवाहक जहाजों पर हमले बढ़े है चार जन्वरी यानि कल सोमालिया के तट के पास M.V. लीला नौर्फॉक नाम के मालवाहक जहाज को अख़वा कर लिया गया जिसे छुडाने की कोशिशें चारी है इससे पहले दिसमबर 2023 में मालटा का जहाज M.B. रुएन हाईजेक हुआ था जो कोरिया से तुर्किये जा रहा था वहीं नवंबर 2023 में तुर्किये से भारत आ रहे गैलक्सी लीडर नाम के जहाज को हूती विद्रोईयों ने हाईजेक कर लिया था समुद्री मारगों में जहाजों पर बढ़ते हमलों से निपटने के लिए भारती इनौसेना ने रणनीती बराई और भारत ने गाइडेड डिस्ट्रॉयर मिसाइल से लैस पांच यूद पोत लाल सागर और अरब सागर में तैनात किये है पांच यूद पोतों में पहला है आइनस कोलकता, आइनस कोची, आइनस मोर्मुगाओ, आइनस विशाका पतनम और आइनस चिन्नाई आइनस चिन्नाई को पूर्वी अरब सागर में तैनात किया गया है, जिसका काम भारत आने वाले मालवाग जहाजों के लिए सेफ रास्ता बराना है सोमालिया के पास से कलगवा हुए जहाज, एमवी लीला नॉर्फॉक की मदद के लिए भी आइनस चिन्नाई पहुँच गया है जिसकी लोकेशन और तारीख के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई तस्वीरों में किम जोंगोन अपनी छोटी बेटी के साथ मिसाइल फैक्टरी का मुआयना करते देखे इस बीच ऐसी एट कलें भी हैं कि उत्तर कोरिया की अगली तानाशाह किम की छोटी बेटी जू ए हो सकती है दक्षन कोरिया की खुफिया एजिंसी ने ये दावा किया है किम जोंग लंबे समय से सारजनिक जगों से लेकर मिसाइल टेस्टिंग में भी अपनी बेटी के साथ दिखाई दिया है जिस मिसाइल लॉंचर फैक्टरी में तानाशाह केम अपनी बेटी के साथ पहुंचे उनमें कुछ लॉंचर्स नौ एक्सल वाले भी थे जो एक बहुत बड़ी मिसाइल ले जाने के इरादे की तरफ इशारा करता है जो लंबी दूरी के साथ-साथ भीशन तबाही मचा सके इससे कयास लगाए जा रहे हैं कि किम जोंग पूरे अमेरिका को अपने हमले की जद में लेने की तैयारी से हत्यार बना रहा है एक जनवरी को किम ने अपनी सेना को ये संदेश भी दिया था कि अगर अमेरिका और दक्षन कोरिया कोई भी सेने कारवाई करते हैं तो पूरी ताकत से उनका खात्मा करना है ऐसे में कोरियाई शेत्र में बढ़ता तनाव कभी भी जंग में बदल सकता है कोरियाई शेत्र में बढ़ते तनाव के भी जंग की आशंग का पुखता होती जा रही है ताना शाह किम ने अपनी सेना को मिसाइल लॉंच विकल बढ़ाने के निर्देश दिये हैं ऐसा तम हुआ जब वो हाली में अपनी छोटी बेटी के साथ एक मिसाइल लॉंच फैक्टरी पहुंचे जिसकी जड में अमेरिका है दरसल ताना शाह किम जॉंगुन हाल ही में अमेरिका और दक्षन कोरिया के बीच हुई मिलिटरी डिल से बॉकलाया हुआ है जो साउथ कोरिया के पोर्चन इलाके में हुई और ये इलाका नॉर्थ कोरिया के बॉर्डर के पास है डिल में अमेरिकी और साउथ कोरियाई सैनिकों ने जंग की तैयारियों का परिक्षन किया इस युद्ध अभ्यास में दक्षन कोरिया के K1-A2 टैंक और अमेरिका के A10-Jet भी शामिल थे दोनों देशों की सेना भारी हथ्यारों के साथ सेने अभ्यास कर रही थी जिसे देखकर तानशा किम जोंग उनका आग बबूला होना तै था साथ कोरिया और अमेरिका की ड्रिल 29 दिसंबर को शुरू हुई और कल यानी 4 जनवरी तक चली और ड्रिल खत्म होने के 24 घंटे के भीतर ही उत्तर कोरियाई तानशा ने साथ कोरिया की तरफ सैक्डों गोले दाग दिये उतरप्र देश में स्टेफ ने 1 लाग के इनामी बदमाश को मुढभेड में मार के राया यूपी के सुल्टानपूर में स्टेफ ने Most Wanted बदमाश विनोग कुमार उपाधिया को एंकाउंटर में धेर कर दिया विनोद पर गोरखफुर पुलिस ने एक लाख रुपई का इनाम घोशित किया हुआ था पुलिस करीब साथ महीने से विनोद की तलाश में जगा जगा चापे मारी कर रही थी यूपी में हलाल प्रोड़क्स पर बेन के मामले में सुप्रिम कोर्ट ने यूपी सरकार को नोटेस जारी किया है यूपी में सरकार ने हलाल सर्टिफिकेट वाले उत्पादों की विक्री पर रोक लगा दी थी जिसके खिलाफ हलाल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड नाम की एक कमपनी ने सुप्रिम कोर्ट में याशिका दायर की थी भारत का पहला सूरे मिशन आदिते L1 अपने एहम पड़ाव पर पहुंचने वाला है आदिते L1 कल सूरे के L1 पॉइंट में प्रवेश कर जाएगा इस रोने पिशले साल 2 सितंबर कुष्ट्री हरी कोटा के 17 धवन अंतरेक्ष केनर से देश का पहला सूरे मिशन आदिते L1 लॉंच किया था